Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप किसी भी सलवार की stitching कैसे कर सकते हैं। इससे पहले मैंने आपको इसकी कटिंग करना बताया था, तो उस वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर बेल्ट की stitching करेंगे। तो एक साइड से पहले देखिए हमारे दोनों साइड से बेल्ट ओपन है, तो एक साइड से पहले बंद करेंगे। उसके बाद में दूसरी वाली साइड की तरफ से हम देखें कुछ इस तरीके से सिलाई लगाते हैं। बीच में कुछ हिस्से पर आपको सिलाई छोड़ देनी है। यहाँ पर हम अपने कमरबंद यानी कि नाड़े को इंसर्ट करते हैं। उसके बाद में देखिए ऊपर वाले कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो ये हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा। इसके बाद में आपको अपनी कलियों को जोड़ना है अपने कुंदे के साथ। तो मैंने अच्छे से बताया था कि आपके यहाँ पर चार कलियाँ होंगी और दो कुंदे होंगे। तो हमारे कुंदे के साइड साइड्स में हमारी कलियाँ जुड़ती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको अच्छे से शो कर देती हूँ कि आपको कहाँ पे कैसे जोड़ना है। ये हमारे एक पैर का कुंदा और दोनों साइड्स की तरफ इस तरीके से कलियाँ आएंगी। ये हमारा एक पैर का है, बीच में आपका पट यानी जो कुंदे वाला पार्ट है वो आएगा और दोनों साइड्स की तरफ आपकी कलियां देखें इस तरीके से जुड़ेंगी। तो आपको एक पैर के लिए इस तरीके से ये पैटर्न को पूरा तैयार कर लेना है। ऐसे ही हमें दूसरी वाली पैर के सलवार के साथ भी मतलब पार्ट के साथ भी सिलाई लगाकर दोनों कलियों को जोड़ लेना है। तो ये देखें यहाँ पर हमने ये कलियों को जोड़ लिया है दोनों साइड्स पर और ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ऐसे ही हमने देखिए दूसरे वाले पैर के पार्ट को भी जोड़कर तैयार कर लिया है। अब हमें अपने आसन वाले पार्ट पर सिलाई लगानी है। आप यहाँ यहाँ पर अगर मियानी लगा रहे हैं तो आप मियानी के साथ सिलाई लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर सिंपली ऐसे ही सिलाई लगाकर अपने आसन को जोड़ रहे हैं। इसके बाद में हमें निशान लगाने हैं कि हमें प्लेट्स कहाँ से डालनी है। तो उसके लिए आपको अपनी बेल्ट ले लेनी है। एक साइड की तरफ देखें तीन उंगली का डिफरेंस छोड़ते हुए हम इस तरीके से इसको बिल्कुल सीधा रखेंगे। उसके बाद में आपको आपकी जो बेल्ट है उसको हाफ कर लेना है, यानी कि आधा कर लेना है। और अब आधा करके हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। पूरा हाफ नहीं करना, एक साइड के जो बेल्ट का पार्ट है उसको हाफ करना है। तो अब यहाँ पर आपकी इस तरीके से देखें पूरे में जो हमारी प्लेट्स हैं वो इस तरीके से आ जाएंगी। तो एक साइड की तरफ आपकी इस तरीके से प्लेट्स आएंगी, दूसरी साइड की तरफ आपकी अपोजिट साइड की तरफ प्लेट्स जाएंगी। और जो हमने पीछे ती, तीन उंगल का जो स्पेस छोड़ा था वहाँ पर हमारी एक एक प्लेट आएगी, वो हमारा बैक वाला साइड रहेगा और ये हमारा फ्रंट वाला साइड रहेगा। अब देखिए आपको प्लेट्स कैसे बनानी है। तो इस तरीके से एक साइड के तरफ हम स्टार्ट करेंगे एक साइड से प्लेट बनाना और छोटे-छोटे चुन्नटे पकड़ते हुए इस तरीके से आपको प्लेट बनाना है। अब देखिए हम दूसरी वाली प्लेट पकड़ रहे हैं तो इस तरीके से आपको पकड़ना है। और जो आपकी उंगली है उसका ये जो फर्स्ट पार्ट होता है, सेकंड पार्ट होता है, जहाँ पे इस तरीके का निशान होता है, उससे आप नाप लेकर, उसका एक नाप लेकर आप ऐसे करके पूरी अपनी प्लेट की गहराइयाँ कर लीजिए। इससे क्या होगा कि आपकी जो सलवार है वो बिल्कुल एक बराबर सारी प्लेट्स बनेंगी और आपको परेशानी नहीं होगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा गहरी प्लेट बनानी है तो आप दूसरा नंबर वाला ये जो निशान है उस पर रख सकते हैं। तो हम यहाँ पर कभी आप सेंटर में रख लीजिए या फिर हम यहाँ पर फर्स्ट वाले नंबर पर ही रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हम काफ़ी घेर वाली सलवार बना रहे हैं, इसलिए हम ये जो हमारा फर्स्ट वाला निशान है वहीं पर रखते हुए सारी प्लेट्स को डाल लेंगे। और जो आपकी प्लेट्स हैं वो देखिए नीचे वाली साइड से भी बिल्कुल बराबर आनी चाहिए, खिसकती हुई नहीं होनी चाहिए। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है प्लेट्स बनाते हुए कि बिल्कुल ऊपर और नीचे से दोनों साइड से बिल्कुल बराबर रहें और जो हम प्लेट बना रहे हैं वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ती हुई होनी चाहिए, जिससे कि हमारा जो घेर है वो पीछे की तरफ जैसे घूम बनता है ना सलवार में, वो उसी वजह से बनता है। सो अब देखिए कट वाला पार्ट हमारा यहाँ पर आ गया है, ये हमारी आखिरी प्लेट बनेगी यहाँ पर। तो जहाँ तक हमने निशान लगा के कट लगाया था बेल्ट से नाप कर, वहाँ तक आपको सिलाई लगानी है। अब अपोजिट साइड की तरफ हम इस तरीके से प्लेट डाल लेंगे और यहाँ पे देखिए हमने ये प्लेट्स पूरी बना ली हैं और बैक साइड से भी आप देख सकते हैं बिल्कुल बराबर आई हैं हमारी प्लेट्स। और अब उल्टी यानी कि हमारे बैक वाले पार्ट पे हम प्लेट बनाएंगे। तो यहाँ पर केवल एक एक ही प्लेट डलती है, यहाँ पर सिंपली इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। और इसके बाद में अब आप अपनी बेल्ट ले लीजिए और यहाँ पर हमें अपने बेल्ट वाले पार्ट के साथ सलवार वाले पार्ट को जोड़ना है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों का ये वाला पार्ट बड़ा भी हो जाता है और काफ़ी सारे लोगों का फिट भी आ जाता है। तो अगर बड़ा हो जाता है तो आप यहाँ पर देखिए इस तरीके से प्लेट उठाकर एक एक्स्ट्रा प्लेट भी डाल सकते हैं, जिससे कि बिल्कुल अच्छे से फिट आ जाए। बेल्ट का देखिए ये वाला हमारा सीधा पार्ट होता है जहाँ से हमें कमरबंद यानी कि नाड़ा इंसर्ट करना होता है। वो वाला साइड आपके आगे वाली जहाँ पर आपने दोनों साइड्स की तरफ चुन-, चुन्नटें डाली हैं वो वाला साइड आपका आगे की तरफ लगेगा बेल्ट की तरफ। तो इस तरीके से बिल्कुल जहाँ पर हमारी सिलाई है वो सिलाई से सिलाई मैच करते हुए आपको इस तरीके से पकड़ना है। और अब हम अपनी बेल्ट और सलवार को आपस में जोड़ेंगे। पूरे में गोल पूरी आपको सिलाई लगानी है जिससे कि बेल्ट और हमारी सलवार आपस में जुड़ जाए। और एक चीज़ का ध्यान रखिए सिलाई लगाते वक्त, क्योंकि जो हमारी नीचे की बेल्ट है वो कभी-कभार आड़ी टेढ़ी और उसमें दबने लग जाती हैं, तो आप उसको बिल्कुल सीधा करते रहिए और तभी आप सिलाई लगाइए। और यहाँ पर देखिए हमारी जो बेल्ट है वो पूरी लग कर बिल्कुल अच्छे से आ गई है। ऐसे ही आपको अपने बैक वाले पार्ट की तरफ भी ध्यान रखना है कि जो आपकी सिलाई से सिलाई मैच होनी चाहिए।
सो गाइज़ फाइनली हमारी जो सलवार है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है और अब केवल हमें इसके पोचे यानी कि बॉटम वाले साइड्स बनाने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने ये पोचे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अगर आपको देखना है कि पोचे हम कैसे बना सकते हैं तो कमेंट्स में बताइएगा, उसकी सेपरेट वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब देखिए इस तरीके से बिल्कुल बीचों बीच में से इसको फोल्ड करेंगे और आप बॉटम का क्या नाप रखना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग निशान लगा लीजिए। और अब हमें अपनी पूरी सलवार को आपस में स्टिच कर देना है। तो ये हमारा आखिरी यानी कि लास्ट स्टिच होएगा।
तो यहाँ पर हम इसकी चौड़ाई रख रहे हैं करीब सात इंच और इसको हम पूरे सिलाई लगाकर, नीचे तक पूरी सिलाई लगाकर अपनी सलवार को कंप्लीट कर लेंगे।
एक्स्ट्रा कपड़े की अब हम कटिंग कर देंगे, जो हमारा पोचे के पास एक्स्ट्रा निकला होता है कपड़ा। तो देखिए इसके साथ साथ हमारा जो बॉटम है पोचा बनकर रेडी हो गया है और ये मैंने एम्ब्रॉयडरी वाला पोचा बनाया है हमारी इसी ऑटोमेटिक मशीन से। और इसको हमने देखिए पूरा यहाँ पर गुलाई में पूरा हमने यहाँ पर सिलाई लगाई है। ये हमारी सलवार की आखिरी स्टिच होती है। तो यहाँ से आपके जो आसन वाले पार्ट हैं वो भी मिलने चाहिए। तो आपकी आगे पीछे की दोनों सिलाइयाँ हमेशा ध्यान रखिए कि मैच होती रहें। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आई हो वीडियो तो इसको लाइक करना ना भूलें और also follow me on Instagram and Facebook and please subscribe to my channel ऐसी अमेजिंग और न्यू वीडियोस देखने के लिए। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, खुदा हाफिज़।